नमस्कार दोस्तों, मैं yogendra pal आपका स्वागत करता हूं वीडियो ट्यूटोरियल की इस श्रृंखला में, जिसका नाम है Yogi's guide to C++। सबसे पहले मैं आपको मेरे बारे में कुछ जानकारी दे देता हूं। मैंने बीटेक तथा MTech computer science and engineering में किया है। सीडैक मुंबई में प्रोजेक्ट इंजीनियर के पद पर डेढ़ साल कार्य किया है। उसी दौरान मैंने अपनी पहली वीडियो पुस्तक C programming रिकॉर्ड की, जो आप सभी ने बहुत पसंद की। उसके लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। इस वक्त मैं आईआईटी मुंबई से पीएचडी कर रहा हूं। अब बात करते हैं उन विद्यार्थियों की जिनको ध्यान में रखते हुए मैंने यह वीडियो ट्यूटोरियल की श्रृंखला बनाई है। पहले हैं बिगिनर्स, यानी कि वो जिनको programming के बारे में कोई जानकारी नहीं है, क्योंकि मैं इस वीडियो श्रृंखला में programming बिल्कुल बेसिक लेवल से सिखाऊंगा। दूसरे हैं रिफ्रेशर, यानी कि वो जिन्होंने किसी programming Language को पहले सीखा है और अब अपना ज्ञान बढ़ाना चाहते हैं। तीसरे हैं मेरे C programming वीडियो बुक के विद्यार्थी, उनको इस सीरीज के वीडियो को समझने में बहुत आसानी होगी। अब बात करते हैं प्रीरिक्विजिट की। यकीन मानिए, मेरी इस वीडियो सीरीज से C++ सीखने के लिए आपको किसी खास programming Language या संबंधित कंसेप्ट की जानकारी होना बिल्कुल भी आवश्यक नहीं है। जैसा कि मैं पहले भी कह चुका हूं, फिर कहता हूं, मैं C++ programming बिल्कुल बेसिक लेवल से सिखाऊंगा, तो निश्चिंत हो जाइए, यदि आपको इससे पहले कुछ नहीं आता तो भी आप मेरी इस वीडियो श्रृंखला से आसानी से सीख सकते हैं। मेरी इस वीडियो programming की श्रृंखला खत्म होने पर आप object oriented programming के सिद्धांतों को भली भांति सीख चुके होंगे तथा C++ में programming करना सीख जाएंगे। साथ ही मैं कुछ ऐसी बातें भी बता देना चाहता हूं जो इस श्रृंखला के दौरान आप नहीं सीखेंगे। इसमें से मुख्य है डेटा स्ट्रक्चर। जी हाँ, इस श्रृंखला के दौरान मैं आपको डेटा स्ट्रक्चर नहीं सिखाऊंगा। यदि आपके यूनिवर्सिटी के सिलेबस में C++ के साथ डेटा स्ट्रक्चर भी शामिल है तो उसके लिए आपको मेरी डेटा स्ट्रक्चर के वीडियो ट्यूटोरियल की श्रृंखला का इंतजार करना होगा। इस श्रृंखला के दौरान आपको प्राप्त होगा वीडियो, programming प्रॉब्लम तथा उनके सॉल्यूशन, क्विज तथा असाइनमेंट जो आपको हल करने होंगे जिससे आप और बेहतर सीख सकेंगे, programming से संबंधित कुछ नोट्स तथा एक्स्ट्रा मटेरियल जिनमें programming बुक के रिव्यू, programming से संबंधित टूल की जानकारी इत्यादि शामिल होगी। इसके अलावा एक खास चीज भी आपको मिलेगी, वह होगी विद्यार्थियों का एक बड़ा ग्रुप, क्योंकि मेरी श्रृंखला के आप अकेले विद्यार्थी नहीं होंगे, आपके जैसे ही अन्य विद्यार्थी भी इस श्रृंखला से जुड़ेंगे जो programming से संबंधित आपकी समस्या का समाधान करेंगे, और यह सब संभव होगा learn by watch द्वारा प्रदान की जा रही ऑनलाइन सुविधा की वजह से।
अब बात करता हूं programming सीखने के विषय में मेरे विचार के बारे में। मेरा मानना है कि हर कोई programming सीख सकता है। शर्त यह है कि वह सिर्फ पढ़ने पर ही ध्यान ना दे, बल्कि पढ़ाई के साथ साथ programming करने पर भी ध्यान दे। सोर्स कोड लिखने से programming की गहरी समझ विकसित होती है। ज्यादा से ज्यादा सवाल पूछिए। यदि आपको लगता है कि आपके द्वारा पूछा गया सवाल फालतू है तो भी आप सवाल पूछिए जरूर, क्योंकि इसी से आपकी समस्या हल हो पाएगी और मुझे यह जानने में भी आसानी होगी कि आपको क्या समझ में नहीं आ रहा है और वह समझाने की और भी बेहतर कोशिश करूंगा। हर सप्ताह मेरे द्वारा आपको दिए जा रहे क्विज तथा होमवर्क को हल कीजिए, जिससे आप और भी बेहतर सीख सकें। यह पूरी श्रृंखला ऑनलाइन चलेगी, इसलिए आपके पास इंटरनेट होना बहुत जरूरी है। इस श्रृंखला से ठीक तरह से C++ सीखने में आपको लगभग दो से तीन माह का समय लगेगा। इस दौरान यदि आपको मुझसे प्रश्न पूछने हो तो हमारी वेबसाइट programming.learnbywatch.com पर संबंधित पोस्ट के कमेंट तथा फोरम में ही पूछें। प्रश्न पूछने के लिए ईमेल का प्रयोग ना करें, क्योंकि ईमेल पर पूछे गए प्रश्न को अन्य विद्यार्थी नहीं देख पाएंगे। यदि और विद्यार्थी भी इस प्रश्न को देख लेंगे तो, तो वो भी आपको उत्तर दे सकते हैं। इससे आपको उत्तर जल्दी मिलने की संभावना बढ़ जाएगी, साथ ही अन्य विद्यार्थी भी उस उत्तर का फायदा उठा सकेंगे। आप सभी से एक गुजारिश है, कृपया अपनी अपनी यूनिवर्सिटी के सिलेबस तथा पुराने पेपर मुझे भेज दें, जिससे मैं आपको और भी बेहतर सिखा सकूं। सिर्फ मेरा ईमेल एड्रेस याद रखिए, yogendra dot pal three at the rate Gmail dot com. अगले वीडियो में हम सीखेंगे कि आखिर हम object oriented programming language सीखें ही क्यों। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।